हेलो दोस्तों, जिन विद्यार्थियों ने बीएसटीसी फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का परीक्षा Form Fill कर दिया है, उन सबको अपना परीक्षा Form की हार्ड कॉपी College में जमा करवानी है। साथ में जो आपकी Form Fees है वो भी College में ही आपकी ऑफलाइन जमा होगी। उनके साथ में क्या-क्या Documents चाहिए होंगे उसको लेकर के कुछ कॉलेजों में एक लिस्ट जारी करी गई है। उस लिस्ट को इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, क्या-क्या Documents आपको चाहिए होंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए, चैनल पर नए हैं तो Subscribe कर लीजिए इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के लिए। पहला डॉक्यूमेंट देखिए दोस्तों, पासपोर्ट साइज फोटो आपको चाहिए होगी, जो कि आपने Form Fill करा था उस टाइम पर यूज करी है और जो कि आपके छः महीने से अधिक पुरानी नहीं होनी चाहिए। इसके बाद में दूसरा डॉक्यूमेंट है परीक्षा आवेदन की हार्ड कॉपी, परीक्षा Form जो आपने Fill करा है उसकी दो फोटोकॉपी आपके पास होनी चाहिए। तीसरा है कॉलेज एडमिशन स्लिप जो रिपोर्टिंग के समय डाउनलोड की थी। चौथा डॉक्यूमेंट है कॉलेज अलॉटमेंट लेटर। ये जो तीसरा और चौथा डॉक्यूमेंट है ये अधिकतर स्टूडेंट्स के पास नहीं होगा। पुराने जो Documents हैं वो हम ज़्यादातर संभाल के नहीं रखते हैं। अगर आपके पास है तब तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो टेंशन नहीं लेनी है, क्योंकि College के रिपोर्टिंग करते टाइम आपने जमा करवाए थे सारे Documents, तो उनमें से वो देख करके जमा कर लेंगे। फिर भी नहीं मिलता है तो ऑनलाइन पोर्टल पर जा करके आप देख लेंगे तो वो मिल जाएंगे, कोई भी टेंशन वाली बात इसमें नहीं है। College के पास जब भी हम दोस्तों देखिए रिपोर्टिंग करते हैं तब भी दो दो फोटोकॉपी जमा करवाते हैं सारे Documents की, और बाद में भी Documents जमा होते रहते हैं। तो ये एक फॉर्मेलिटीज़ के तौर पर सारा काम रहता है, कोई भी टेंशन वाली बात नहीं है। काफ़ी स्टूडेंट मैसेज करते हैं कि ये हमारे यहाँ से गलती हो गई है तो हमारे क्या दिक्कतें हो सकती है, क्या हमें कोर्स से बाहर निकाल देंगे या हमारा साल ख़राब हो जाएगा, कितनी क्या क्या प्रॉब्लम हमें हो सकती है। तो कोई भी टेंशन आपको नहीं लेनी है, आराम से सारा काम आपका हो जाने वाला है, कोई भी दिक्कत कोई भी परेशानी आपको नहीं होगी। इसके बाद में दसवीं की मार्कशीट, बारहवीं की मार्कशीट और जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास, इन सब की फोटोकॉपी चाहिए, आधार कार्ड की फोटोकॉपी चाहिए। ऊपर देखिए जाति और मूल निवास, इनमें काफ़ी स्टूडेंट पूछते हैं कि हमारा वैलिडिटी खत्म हो गई है तो क्या वो चल जाएगा। अब देखिए वैलिडिटी खत्म हो गई है और नया बनवाने का अगर आपके पास टाइम है और इस टाइम पीरियड में आपके Form चल रहे हैं उस टाइम पीरियड में अगर नया बन जाता है तो नया बनवा लीजिए। अगर नया नहीं बन रहा है तो आपके पास और कोई ऑप्शन ही नहीं है ना, वो पुराना ही जमा करवाना पड़ेगा, तो पुराना ही जमा करवा दीजिए, कोई भी दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। अगर आपके पास नया बनवाने का समय है और आप नया बनवाने के प्रोसेस को जानते हैं तो नया बनवा लीजिए, कोई भी दिक्कत नहीं है। इसके बाद में दसवां और ग्यारहवां बिंदु देखिए, यदि कोई विकलांग दिव्यांग है या डी जो C W S N categories उनसे बिलोंग करता है तो उसका आपको प्रमाण पत्र जमा करवाना है। यदि कोई विधवा परित्यक्ता है तो उसका सर्टिफिकेट आपको जमा करवाना है, यानी कि उसकी फोटोकॉपी जमा करवानी है, सर्टिफिकेट नहीं करवाना। इसके बाद में नोट देखिए, यहाँ पर परीक्षा आवेदन पत्र उन्हीं का जमा किया जाएगा जिनके विद्यालय संबंधित जो समस्त कार्य है, जैसे संपूर्ण रिकॉर्ड, इंटर्नशिप रिलीव लेटर, शपथ पत्र जांच होने के पश्चात ही परीक्षा आवेदन पत्र जमा होंगे, जो कि दोस्तों नॉर्मली सभी स्टूडेंट्स के ठीक सारे Documents कंप्लीट होते हैं, तो कोई भी टेंशन वाली कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। कुछ कॉलेजेस में दोस्तों सभी रूल्स को फॉलो करते हुए इस तरह की गाइडलाइंस जारी करते हैं कि ये ये Documents आपको चाहिए, एक ऐसे सूची तैयार करके भेज देंगे, तो उससे स्टूडेंट्स काफ़ी डर जाते हैं, काफ़ी टेंशन में आ जाते हैं कि यार ये कुछ Documents हैं, हम पुराना चला चल जाएगा या नया बनाएं, तो उसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। जो कुछ कॉलेजेस में ऐसी फॉर्मेलिटीज़ को फॉलो करते हैं, सारी सभी रूल्स को फॉलो करते हैं, तो उसमें टेंशन होना लाजमी है। तो आपको पॉजिटिव रहना है और सारे जो Documents आपके पास आपको इस सूची में बताए गए हैं वो नॉर्मली सभी के पास होते हैं, तो उन सबकी आपको साथ लेकर के जाना है। फोटोकॉपी आप हो सके तो करवा लीजिए, नहीं तो फिर देखिए ज़्यादातर सभी कॉलेजेस में प्रिंटर मशीन वहीं पर होती है, तो वो प्रिंट करके अपने आप रख लेंगे, वहाँ पर कोई भी टेंशन वाली कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। और जिन कॉलेजों में इस तरह के डॉक्यूमेंट्स के कोई रिक्वायरमेंट नहीं कर रहे हैं, डोनेशन से अगर आप हैं तो फिर कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आराम से सारा काम आपका हो जाने वाला है। और काफ़ी स्टूडेंट Form Fees को लेकर के मैसेज कर रहे थे, तो दो सौ सत्तर रुपये आपके परीक्षा Form Fees लगने वाली है पर कैंडिडेट। और यहाँ पर दोस्तों आपको ध्यान रखना है, कुछ कॉलेज में पाँच सौ रुपये मांग रहे हैं, कुछ कॉलेज में हज़ार रुपये मांग रहे हैं, तो वो आपको नहीं देना है, सिर्फ दो सौ सत्तर रुपये देना है, जो कि ऑफिशियल फ़ीस है डिपार्टमेंट के द्वारा जारी करी गई, तो यही फ़ीस आपको देना है। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। कोशिश करी है सारे आपके डाउट्स को दूर करने की, फिर भी कोई डाउट रहता है, फिर भी आपकी कोई समस्या रहती है, कमेंट करके जरूर बताइए। चैनल पर नए हैं तो Subscribe कर लीजिए इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के लिए। जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो में कुछ नई जानकारियों के साथ। Thank you for watching this video.